captain america अपने अंकल सैम के साथ रहता था जो कि यू एस का राजा था। लेकिन अपने कप्तान साहब भी कहाँ कम होते हैं, वो अपने दुश्मनों को जब चाहे मिडिल फिंगर दिखा देते थे और जब उसे कोई मारने आता था तो एक ही झटके में वो अपने सारे दुश्मनों को मार देता था। लेकिन उधर ही अंकल सैम का एक बेटा भी था जिसका नाम था Bucky. कैप्टन अपने भाई को देख नहीं पाता था बल्कि उसे कमजोर समझता था। उधर अंकल सैम भी captain america को ही ज्यादा प्यार करते थे कि जब बचपन में कैप्टन और Bucky दोनों पेंटिंग करते थे, Bucky की पेंटिंग चाहे जितनी मर्जी अच्छी हो तो अंकल सैम उसे थोड़ा सा प्यार कर कर उसे इग्नोर करने लगते हैं। दूसरी तरफ जब captain america पेंटिंग बनाता है जो कि बहुत ही ज्यादा गंदा होता है, तो अंकल सैम captain america की पेंटिंग की तारीफों का पुल बांध देते थे। लेकिन फिर अचानक एक दिन जो होता है उसको जानने के लिए शॉर्ट्स को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट्स में पार्ट टू जरूर लिख देना। बचपन में Bucky के अच्छा खासा पेंटिंग बनाने के बावजूद भी अंकल सैम उसका थोड़ा सा तारीफ करते थे, जबकि उनका असली बेटा तो Bucky होता है। लेकिन उधर ही दूसरी तरफ कैप्टन चाहे जितनी गंदी पेंटिंग बनाए अंकल को उससे फर्क नहीं पड़ता था, बल्कि वो खुश हो जाते थे और उसकी पेंटिंग की झूठी तारीफ करने लगते थे। और फिर जब कैप्टन और Bucky बड़े हो जाते हैं तब अंकल सैम खुद आते हैं और कैप्टन को एक वाइब्रेनियम का शील्ड गिफ्ट करते हैं और कैप्टन की शील्ड में मैग्नेटिक सिस्टम था। और साथ में ही जब कैप्टन के ऊपर कैप्टन के दुश्मन गोलियां चलाते हैं तो कैप्टन अपनी शील्ड को सामने कर देता है जिससे कि वो गोलियों को रोक देता है। और फिर जब कैप्टन शील्ड को जोर से फेंकता था तो captain america की शील्ड सारे दुश्मनों को मारने के बाद captain america के हाथ में आ जाती थी। लेकिन फिर इसी घमंड में कैप्टन बोलता था कि दुनिया का सबसे अच्छा शील्ड तो मेरे पास है। लेकिन जो इसके बाद कैप्टन के साथ होता है उसको जानने के लिए शॉर्ट्स को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट्स में पार्ट थ्री जरूर लिखना। कैप्टन को लेकर Bucky के मन में बहुत ही ज्यादा जलन पैदा होता है और वो मन में एक बात ठान लेता है कि वो कैप्टन को मारकर यू एस पर कब्जा करेगा। देखते ही देखते वो दिन भी आ जाता है जिस दिन captain america को यू एस का राजा बनाया जा रहा होता है। लेकिन तभी वहां पर रेड स्कल अपनी हाइड्रा आर्मी के साथ captain america के ऊपर अटैक कर देता है। फिर बैटल के अंदर एक तरफ हाइड्रा का आर्मी और दूसरी तरफ कैप्टन का आर्मी होता है। लेकिन इस बैटल में हाइड्रा का आर्मी कैप्टन की आर्मी से बुरी तरह से हार जाती है। फिर भी कैप्टन रेड स्कल का पीछा करता है उसे जान से मारने के लिए। लेकिन अचानक तभी कैप्टन बोल देता है कि एक सच्चा राजा कभी भी अपनी पीठ दिखाकर लड़ाई के मैदान से नहीं भागता, बल्कि वो हंसते हंसते अपनी मौत को भी अपना लेता है, बिल्कुल मेरे जैसा। लेकिन कैप्टन का ये बात तो अंकल सैम को अच्छा नहीं लगता और वो ठान लेते हैं कि कैप्टन कभी भी राजा नहीं बनेगा। लेकिन जो इसके बाद अंकल सैम कैप्टन के साथ करते हैं उसको जानने के लिए शॉर्ट्स को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट्स में पार्ट फोर जरूर लिख देना। कैप्टन का ऐसा बिहेवियर देखकर अंकल सैम बहुत ही ज्यादा नाराज होते हैं और उसे यू एस का राजा बनाने से इनकार कर देते हैं। ये देखकर तो कैप्टन अंकल सैम को समझाने की कोशिश करता है, बट अंकल सैम तो उसकी एक भी बात नहीं सुनते, उल्टा कैप्टन को लात मारकर अर्थ पर भेज देते हैं। और फिर अर्थ पर आकर गिरते ही कैप्टन अपना सारा पावर खो देता है और बहुत ट्राई करने के बाद भी अपनी शील्ड नहीं उठा पाता है। ये सब देखकर कैप्टन बहुत ही ज्यादा उदास हो जाता है और अपनी गर्लफ्रेंड को याद करने लगता है जिसे कि वो अपने प्लेनेट पर छोड़ आया है। और उधर ही दूसरे प्लेनेट पर Bucky रेड स्कल को ढूंढ लेता है जो कि Bucky का असली बाप होता है।
फिर ये बात रेड स्कल खुद बोल देता है कि Bucky मैं तुम्हारा असली बाप हूँ। ये बात सुनने के बाद Bucky सैड होने की बजाय बहुत ही ज्यादा खुश होता है। और फिर कुछ दिन के बाद Bucky अंकल सैम को लात मारकर सिंहासन से हटा देता है और खुद यू एस पर राज करने लगता है। लेकिन तभी अचानक एक दिन Bucky के साथ जो होता है उसको जानने के लिए शॉर्ट्स को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट्स में पार्ट फाइव जरूर लिख देना। Bucky का असली बाप अंकल सैम नहीं बल्कि रेड स्कल होता है। ये बात पता चलते ही Bucky तुरंत यू एस आ जाता है। वो अंकल सैम को मारकर सिंहासन पर बैठ जाता है और यू एस पर राज करने लगता है। लेकिन तभी Bucky और उसके बाप रेड स्कल की नजर अर्थ पर पड़ती है। और फिर बाप और बेटा दोनों मिलकर एक प्लान बनाते हैं जिसमें कि पहले वो अर्थ पर जाकर captain america को मारेंगे और उसके बाद अर्थ पर हाइड्रा का कब्जा बसा लेंगे। लेकिन उधर ही दूसरी तरफ कैप्टन और कैप्टन की गर्लफ्रेंड मिलकर अर्थ पर घूम रहे होते हैं। अचानक से हाइड्रा की आर्मी कैप्टन के ऊपर अटैक कर देती है। ये सब देखकर तो कैप्टन बोलता है, Bucky आखिरकार तुम ये क्यों कर रहे हो, हम दोनों तो भाई हैं ना। लेकिन ये सब सुनकर Bucky बोलता है कि मैं ये इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि सब कुछ तुम्हें मिलने वाला था। और फिर ये बोलते ही Bucky अपना गन निकालकर कैप्टन के ऊपर अटैक कर देता है और फिर उस अटैक से कैप्टन और कैप्टन की गर्लफ्रेंड दूर जाकर गिरते हैं। और फिर जो इसके बाद होता है उसको जानने के लिए शॉर्ट्स को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट्स में पार्ट सिक्स जरूर लिखना। कि अचानक एक गन निकालता है और सीधा कैप्टन और कैप्टन की जी एफ पर अटैक कर देता है। और फिर इस अटैक में कैप्टन और कैप्टन की जी एफ घायल होकर शील्ड के पास जाकर गिरते हैं। और फिर मेन टाइम पर कैप्टन भी वर्दी हो जाता है और शील्ड भी बहुत ही ज्यादा चमकने लगता है। और फिर बिना देरी के कैप्टन भी शील्ड को उठा लेता है और Bucky के सारे अटैक को रोकने लगता है। देखकर तो हाइड्रा की पूरी आर्मी एक साथ कैप्टन के ऊपर गोलियां बरसाने लगती है, लेकिन इससे कैप्टन को एक भी गोली नहीं लगती, उल्टा कैप्टन अपनी शील्ड से हर एक गोली को रोक देता है। तभी अचानक सारे avengers अपनी अर्थ को बचाने के लिए आ जाते हैं। आते ही Spidey बोलता है, सालो तुम गलत प्लेनेट पर आ गए हो। फिर ये देखकर तो Bucky और रेड स्कल दोनों ही डर जाते हैं। लेकिन कुछ ही देर बाद avengers हाइड्रा वालों को हरा देते हैं और अपने प्लेनेट को बचा लेते हैं। साथ ही साथ कैप्टन भी avengers को ज्वाइन कर लेता है। फिर कुछ दिन के बाद captain america अपनी गर्लफ्रेंड के साथ शादी कर लेता है और अर्थ पर ही रह जाता है। आप लोगों को ये animation स्टोरी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स में जरूर बताना नेक्स्ट पार्ट किस पर लाएं।